Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 23 एग्जाम के लिए twenty lakh eighty seven thousand four hundred forty five candidate registered हुए हैं। इसमें अगर हम स्टेट वाइज देखें तो सबसे ज़्यादा कैंडिडेट महाराष्ट्र में रजिस्टर्ड हुए हैं। महाराष्ट्र में 2.77 लाख से कैंडिडेट रजिस्टर्ड हुए हैं। इसके बाद में यूपी में 2.73 लाख कैंडिडेट रजिस्टर्ड हुए हैं। इसके अलावा राजस्थान, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका इन स्टेट में वन लाख फिफ्टी थाउजेंड और बिहार, वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश इनमें 1.10 लाख के नियर बाई कैंडिडेट रजिस्टर्ड हुए हैं। खुशी की बात यह है कि 2022 में 11.60% स्टूडेंट इंक्रीज हुए थे, मगर इस बार 23 में 11.15% स्टूडेंट इंक्रीज हुए हैं और 23 में सीट्स भी 22 से ज़्यादा ही इंक्रीज हो रही हैं। इससे साफ जाहिर होता है कि इन दोनों फैक्टर्स के चलते 23 की कट ऑफ 22 से ज़्यादा रहने की पॉसिबिलिटी नहीं है। मैं पहले भी बता चुका हूं कि ये कट ऑफ 23 के पेपर के डिफ़िकल्टी लेवल पर डिपेंड करेगी। अगर पेपर का डिफ़िकल्टी लेवल 22 की तरह ही रहा तो ये कट ऑफ 22 से कम ही रहेगी। इस वीडियो के ज़रिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि twenty lakh eighty seven thousand four hundred forty five candidate registered होने पर भी आपको डरने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जिस रेशियो से seat इंक्रीज हो रही है उसी रेशियो से registered candidate भी इंक्रीज हुए हैं। इसमें ये 20 लाख का अमाउंट आपको काफ़ी बड़ा लगता है, मगर 50% स्टूडेंट तो इसमें क्वालिफाइंग ही नहीं कर पाते हैं, यानी 10 लाख स्टूडेंट ही नीट क्वालिफाइंग कर पाते हैं। इन 10 लाख में से 8 लाख स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको एग्जाम से पहले ही मालूम होता है कि इस बार मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। वो तैयारी नेक्स्ट ईयर के लिए तो करते हैं, वो सिर्फ नॉलेज के लिए एग्जाम देते हैं। अब कंपटीशन सिर्फ 2 लाख स्टूडेंट में ही बच जाता है। इन्हीं 2 लाख स्टूडेंट में कंपटीशन होता है। तो ये अमाउंट, इस अमाउंट से आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। आपके पास अभी 8 दिन का समय बचा है, इसमें आप प्लानिंग के साथ पेपर अटेम्प्ट करने की प्रैक्टिस करें। आपको इस समय बिल्कुल हताश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप टेंशन फ्री होकर एग्जाम में बेहतर कर पाएंगे। Best of luck.